श्री भक्तमाल में प्रभु प्राप्ति के मार्ग का अनुसरण करने वाले भक्त भक्त मयूर ध्वज एवं ताम्रध्वज। द्वापर के अंत में रत्नपुर के अधिपति महाराज मयूर ध्वज एक बहुत बड़े धर्मात्मा तथा भगवत भक्त संत हो गए हैं। इनकी धर्मशीलता, प्रजावत्सलता एवं भगवान जी के प्रति स्वाभाविक अनुराग अतुलनीय ही था। इन्होंने भगवत प्रीत्यर्थ अनेकों बड़े बड़े यज्ञ किए थे, करते ही रहते थे। एक बार इनका अश्वमेघ का घोड़ा छूटा हुआ था और उसके साथ इनके वीर पुत्र ताम्रध्वज तथा प्रधानमंत्री सेना के साथ रक्षा करते हुए घूम रहे थे। उधर उन्हीं दिनों धर्मराज युधिष्ठिर का भी अश्वमेघ यज्ञ चल रहा था और उनके घोड़े के रक्षक रूप में अर्जुन और उनके साथी स्वयं भगवान श्री कृष्ण साथ थे। मणिपुर में दोनों की मुठभेड़ हो गई। उन दिनों भगवान जी के सारथ्य और अनेकों वीरों पर विजय प्राप्त करने के कारण अर्जुन के मन में कुछ अपनी भक्ति तथा वीरता का गर्व सा हो आया था। संभव है इसीलिए अथवा अपने एक छिपे हुए भक्त की महिमा प्रकट करने के लिए भगवान जी ने एक अद्भुत लीला रची। परिमानता युद्ध में श्री कृष्ण के ही बल पर मयूर ध्वज के पुत्र ताम्रध्वज ने विजय प्राप्त की और श्री कृष्ण तथा अर्जुन दोनों को मूर्छित करके वह दोनों घोड़ों को अपने पिता के पास ले गया। पिता के पूछने पर मंत्री ने बड़ी प्रसन्नता से सारा समाचार कह सुनाया, किंतु सब कुछ सुन लेने के पश्चात मयूर ध्वज ने बड़ा खेद प्रकट किया। उन्होंने कहा, तुमने बुद्धिमानी का काम नहीं किया। श्री कृष्ण को छोड़कर घोड़े को पकड़ लेना या यज्ञ पूरा करना अपना उद्देश्य नहीं है। तुम मेरे पुत्र नहीं बल्कि शत्रु हो, जो भगवान जी के दर्शन पाकर भी उन्हें छोड़कर चले आए। इसके बाद वे बहुत पश्चाताप करने लगे। उधर जब अर्जुन की मूर्छा टूटी, तब उन्होंने श्री कृष्ण से घोड़े के लिए बड़ी व्याग्रता प्रकट की। भगवान अपने भक्त की महिमा दिखाने के लिए स्वयं ब्राह्मण बने और अर्जुन को अपना शिष्य बनाया तथा दोनों मयूर ध्वज की यज्ञशाला में उपस्थित हुए।
इनके तेज और प्रभाव को देख करके मयूर ध्वज अपने आसन से उठ करके नमस्कार करने वाले ही थे कि इन्होंने पहले ही स्वस्ति कहकर के आशीर्वाद दिया। मयूर ध्वज ने इनके इस कर्म को अनुचित बतलाते हुए इन्हें नमस्कार किया और स्वागत सत्कार करके अपने योग्य सेवा पूछी। ब्राह्मण वेशधारी भगवान ने अपनी इच्छित वस्तु लेने की प्रतिज्ञा करा करके बतलाया, मैं अपने पुत्र के साथ इधर आ रहा था कि मार्ग में एक सिंह मिला। उसने मेरे पुत्र को खाना चाहा। मैंने पुत्र के बदले अपने को देना चाहा, पर उसने स्वीकार नहीं किया। बहुत अनुनय विनय करने पर उसने ये स्वीकार किया कि राजा मयूर ध्वज पूर्ण प्रसन्नता के साथ अपनी स्त्री और पुत्र के द्वारा अपने आधे शीर को आरे से चिरवा करके मुझे दे दे तो मैं तुम्हारे पुत्र को छोड़ सकता हूँ। राजा ने बड़ी प्रसन्नता से ये बात स्वीकार कर ली। उन्हें ऐसा मालूम हुआ कि इस वेश में स्वयं भगवान ही मेरे सामने उपस्थित हैं। ये बात सुनते ही संपूर्ण सदस्यों में हलचल मच गई। साध्वी रानी ने अपने को उनका आधा शीर बता करके देना चाहा, पर भगवान ने दाहिने अंश की आवश्यकता बतलाई। पुत्र ने भी अपने को पिता की प्रति मूर्ति बता करके सिंह का ग्रास बनने की इच्छा प्रकट की, पर भगवान ने उसके द्वारा चीरे जाने की बात कह करके उसकी प्रार्थना भी अस्वीकार कर दी। अंत में दो खंबे गाड़ करके उसके बीच में हँसते हुए और उच्च स्वर से भगवान जी के गोविंद, मुकुंद, माधव आदि मधुर नामों का सस्वर उच्चारण करते हुए मयूर ध्वज बैठ गए और उनके स्त्री पुत्र आरा लेकर के उनके सिर को चीरने लगे। सदस्यों ने आपत्ति करने का भाव प्रकट किया, परंतु महाराज ने ये कहकर कि जो मुझसे प्रेम करते हो, मेरा भला चाहते हो, वे ऐसी बात मत सोचें। सबको मना कर दिया। जब उनका शीर चीरा जाने लगा, तब उनकी बाईं आंख से आँसू की कुछ बूंद निकल पड़ी, जिन्हें देखते ही ब्राह्मण देवता बिगड़ गए और ये कहकर चल पड़े कि दुख से दी हुई वस्तु मैं नहीं लेता। फिर अपनी स्त्री की प्रार्थना से मयूरध्वज ने उन ब्राह्मण देव को बुला करके बड़ा आग्रह किया और समझाया कि मैं भगवान आस, भगवान आँसू निकलने का ये भाव नहीं है कि मेरा शीर काटा जा रहा है, बल्कि बाईं आंख से आँसू निकलने का ये भाव है कि ब्राह्मण के काम आकर दाहिना अंग तो सफल हो रहा है, परंतु बायां अंग किसी के काम नहीं आया। बाईं आंख के खेद का यही कारण है।
अपने परम प्रिय भक्त मयूर ध्वज का ये विशुद्ध भाव देख करके भगवान जी ने अपने आप को प्रकट कर दिया। शंख चक्र गदाधारी चतुर्भुज पीताम्बर पहने हुए मयूर मुक्ति प्रभु ने अभेदान देते हुए उनके शीर का स्पर्श किया और स्पर्श पाते ही मयूर ध्वज का शीर पहले की अपेक्षा अधिक सुंदर, रिष्ट, पुष्ट एवं बलिष्ठ हो गया। वे भगवान जी के चरणों पर गिर करके स्तुति करने लगे। भगवान ने उन्हें सांत्वना दी और वह वर मांगने को कहा। उन्होंने भगवान जी के चरणों में अविचल प्रेम मांगा और आगे चल करके वे भक्तों की ऐसी परीक्षा ना लें, इसका अनुरोध किया। भगवान ने बड़े प्रेम से उनकी अभिलाषा पूर्ण की और स्वयं अपने सिर पर कठोरता का लांछन लेकर के भी अपने भक्त की महिमा बढ़ाई। अर्जुन उनके साथ ही साथ सब लीला देख रहे थे। उन्हें मयूर ध्वज के चरणों पर गिर करके अपने गर्व की बात कही और भक्त वत्सल भगवान की इस लीला का रहस्य अपने घमंड को चूर करना बतलाया। अंत में तीन दिनों तक उनका आतिथ्य स्वीकार करने के पश्चात घोड़ा लेकर के वे दोनों चल पड़े और मयूर ध्वज निरंतर भगवान जी के प्रेम में छके रहने लगी। भक्तमाल के टीकाकार श्री प्रिया दास जी महाराज उपर्युक्त घटना का अपनी कविता में इस प्रकार वर्णन करते हैं, अर्जुन के गर्व भयो कृष्ण प्रभु जान लियो, दियो रस भारी याही रोग यो मिटाइए। मेरो एक भक्त अही तो कोले दिखाऊँ ताही, भय विप्र वृद्ध संग बाल चली जाइए। पहुंचत भाष्यो जाई मोर ध्वज राजा, कहाँ बेगी सुधी देवो काहू बात न जनाइए। सेवा प्रभु करो नेकु रहो पाँव धरो, जाई कहो तुम बैठो कहीं आग भी लगाइए। चले अन्न खाए पाए गही अटकाए जाए, नृप को सुनाए तत्काल दौरे आए हैं। बड़ी कृपा करी आज फरी चाह बेली, मेरे निपट न बेल फल पाए याते पाए हैं। दीजिए आज्ञा मोही सोई कीजिए सुख लीजिए यही, पीजिए पानी रस मेरे नैन ले सिराए हैं। सुनी क्रोध गयो मोध भयो सो परीक्षियो लिए, चित्त परवाह चाव ऐसे वचन सुनाए हैं। देवे की प्रतिज्ञा करो करो जो प्रतिज्ञा हम जाही, भांति सुख तुम्हें सोई मोह को भाई है। मिल्यो मग सिंह यदि बालक को खाए, जात कहीं खाओ मोही, नहीं यही सुखदाई है। काहू भांति छोड़ो नृप आधो जो शरीर आवे तो ही याही तजो कही बात मोजनाई है। बोली उठी तिया अर्धंगी मोही जाई देवो, पुत्र कहे मोको लेव और सुधि आई है। सुनो एक बात सुत तिया ले करो तत्कात, चीरे धीरे भीरे नाही पीछे उन भाखिए, किन्यो वाही भांति अहो नासा लगी आयो, जब ढरियो दृग नीर भीर बा करना चाहिए। चले अन खाए गही पांच सौ सुनाए बैन, नैन जल बायो अंग काम की नाखिए। सुनी भरी आयो हियो निज तनु श्याम कियो, दियो सुख रूप व्यथा गई अभिलाषिए। मोपे तो दियो न जाई निकट रिझाई लियो तौ रिझे, दिए बिना मेरे हिये साल है। मांगो बर कोटि चोट बदलो ना चुकत है, सुखत है मुख सुधि आए वही हाल है। बोलियो भक्तराज तुम बड़े महाराज, को थोरो करत काज मानो कृत जाल है। एक मौको दीजिए दान दियो जो बखानो, बेगी साधु पे परीक्षा जनी करो कली काल है।